कहानी की शुरुआत एक बड़े से शहर के बड़े ऑफिस से शुरू होती है। इस बड़े से ऑफिस में गैरी नाम का एक मेहनती लड़का काम करता था। गैरी पहले किराए के घर में रहता था, लेकिन प्रमोशन मिलने के बाद वो खुद का घर खरीदना चाहता था। आज ऑफिस में बैठे बैठे वो एक फाइल देख रहा था, जिसमें बहुत सारे घरों के बारे में बताया गया था। जल्द ही गैरी को एक घर पसंद आ जाता है, जो शहर के बाहरी हिस्से में बना हुआ था। अगले ही दिन गैरी अपना सामान लेकर अपने नए घर में पहुँच जाता है। घर में आते ही उसकी नजर एक भिखारी पर पड़ती है, जो उसके किचन में बर्तन साफ कर रहा था। अपने घर में एक भिखारी को देखकर गैरी बहुत हैरान था और फिर देखते ही देखते वो भिखारी चुपचाप वहाँ से चला जाता है। थोड़ी ही देर बाद गैरी अपने घर का सामान खरीद कर वापस आ रहा था और इसी दौरान उसे रास्ते में कुछ आवाजें सुनाई देती हैं। ये आवाजें सड़क किनारे लगे बोर्ड के पीछे से आ रही थी। गैरी जैसे ही बोर्ड के पीछे देखता है तो उसे वही भिखारी नजर आता है जो उसके घर में था। ये भिखारी एक मरा हुआ चूहा खा रहा था, जिसे देखकर गैरी बहुत डर जाता है और जल्दी जल्दी वहाँ से भागता है। इस भिखारी का नाम जॉन था और ये गैरी के घर के बिल्कुल पास रहता था। घर आकर गैरी जल्दी जल्दी पुलिस को फोन कर कहता है कि मेरी जान को खतरा है और मुझे मदद चाहिए। थोड़ी ही देर बाद पुलिस उसके पास पहुंच जाती है और गैरी उनसे कहता है, मेरे घर के पास वाले खुले मैदान में एक भिखारी रहता है और मुझे उससे डर लगता है। ये सुनकर पुलिस वाले उसे समझाने की कोशिश करते हैं कि तुम्हें अपने डर पर काबू पाना चाहिए, मगर गैरी किसी भी हाल में उस भिखारी को अपने घर के पास नहीं देखना चाहता था और इसीलिए वो पुलिस से झूठ बोलता है कि वो भिखारी खुले में बाथरूम करता है। पुलिस गैरी के झूठ को सच मान लेती है और भिखारी जॉन को गिरफ्तार कर ले जाती है। जॉन की गिरफ्तारी के बाद गैरी बहुत अच्छा फील कर रहा था। उसकी लवर का नाम जूलिया था और वो कल ही उसके पास आने वाली थी। आज गैरी को जूलिया की बहुत याद आ रही थी, लेकिन इसी बीच उसे आग जलने की आवाज सुनाई देती है। वो जैसे ही खिड़की से बाहर देखता है तो उसे खुले मैदान में जॉन नजर आता है। वो जल्दी जल्दी पुलिस को फोन कर पूछता है कि भिखारी जॉन इतनी जल्दी बाहर कैसे आया। पुलिस उसे बताती है कि एक एनजीओ ने उसकी जमानत करवा दी थी। पुलिस की बात सुनकर गैरी बहुत हैरान होता है और उनसे बातें करता करता वो फिर से बाहर देखने लगता है। इस बार जॉन बिल्कुल उसके सामने था, जिस कारण वो बहुत डर जाता है और अपने ऊपर लाल चटनी गिरा लेता है। गैरी का हाल देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे किसी ने बिमल खाकर उस पर थूक दिया हो। अगले दिन गैरी के घर बहुत सारे वर्कर्स काम कर रहे थे। गैरी ने फैसला किया था कि वो अपने घर के चारों तरफ एक दीवार खड़ी करेगा ताकि जॉन उसके घर में न घुस सके। इसके साथ ही वो अपने घर में बड़ी बड़ी लाइट्स भी लगवा रहा था। वर्कर्स को पूरा काम समझाकर वो अपने ऑफिस चला जाता है। रात को गैरी अपने घर वापस आता है, जिसके चारों तरफ अब लकड़ी की दीवार बन चुकी थी। आज गैरी के साथ उसकी लवर जूलिया भी थी और वो गैरी का घर देखकर बहुत खुश थी। जूलिया दूसरे शहर में काम करती थी और वो जहाँ कुछ ही दिन रहने आई थी।
अगले दिन गैरी ऑफिस से जल्दी छुट्टी ले लेता है क्योंकि वो जल्दी घर पहुंचकर जूलिया को सरप्राइज देना चाहता था। घर में आते ही उसकी नजर जॉन पर पड़ती है। जॉन आराम से बैठा खाना खा रहा था और ये सब देखकर गैरी बहुत हैरान होता है। अब दोनों एक दूसरे को देख रहे थे और तभी जॉन शरारत करता है, जिसके बाद गैरी डरकर ऊपर की तरफ भागता है। ऊपर उसे बाथरूम में जूलिया नजर आती है। वो उससे पूछता है कि जॉन हमारे घर में क्या कर रहा है। जूलिया उसे बताती है कि वो बेचारा भूखा था और खाने की तलाश में हमारे घर के बाहर भटक रहा था। ये सुनकर गैरी उसे डांटने लगता है और उनका झगड़ा सुनकर जॉन वहाँ से चला जाता है। गैरी ने दीवार में एक छोटा सा दरवाजा भी बनवाया था और वो भिखारी उसी से अंदर आया था। रात को जूलिया तो आराम से गहरी नींद में सो जाती है, लेकिन गैरी को एक डरावना सपना आता है। उसे सपने में जॉन दिखाई देता है और उसे लगता है कि एक दिन जॉन उसकी जूलिया उसे छीन लेगा। अगले दिन जूलिया को एक जरूरी काम निकल आता है, जिस कारण वो अपने शहर वापस चली जाती है। उसके जाने के बाद गैरी फिर से घर में अकेला रह गया था और पता नहीं कि अब उसके साथ क्या होगा। एक दिन गैरी को अपने बेसमेंट से कुछ आवाजें सुनाई देती है, जिसके बाद वो सीधा बेसमेंट में आता है। बेसमेंट में उसे एक गिफ्ट दिखाई देता है, जिसे देखकर गैरी सोच में पड़ जाता है। वो जैसे ही उसे खोलता है तो उसमें कटी हुई उंगलियां देखकर वो बहुत डर जाता है। बेसमेंट में जॉन भी छुपा हुआ था और ये गिफ्ट उसी ने रखा था। उसे बेसमेंट में देखकर गैरी बहुत हैरान था, लेकिन जॉन कुछ नहीं बोलता और चुपचाप वहाँ से जाने लगता है। मगर आज भी वो शरारत करता है और उसकी शरारत से गैरी बहुत डर जाता है। थोड़ी ही देर बाद गैरी के घर बहुत सारी पुलिस आ जाती है। गैरी ने ही पुलिस को बुलाया था और पुलिस कटी हुई उंगलियां अपने कब्जे में कर लेती है। गैरी उन्हें समझाने की कोशिश करता है कि ये सारा काम जॉन का है, लेकिन पुलिस उससे कहती है कि हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे और जल्द ही कातिल तक पहुंच जाएंगे। मगर गैरी उनकी बातों से खुश नहीं था और फिर थोड़ी ही देर बाद पुलिस वहाँ से चली जाती है। बेसमेंट में कटी उंगलियां देखकर गैरी बहुत डर गया था। अब वो अपने पास अपनी गन रखने लगा था ताकि जरूरत पड़ने पर वो उसका इस्तेमाल कर सके। देर रात को उसके घर लीटा नाम की एक प्रॉपर्टी डीलर आती है। गैरी ने अपने घर को बेचने का फैसला कर लिया था और इसीलिए उसने लीटा को यहाँ बुलाया था। अगले दिन सुबह गैरी के घर के बाहर बहुत सारी पुलिस पहुंच जाती है। कटी उंगलियों की इन्वेस्टिगेशन करने के बाद पुलिस का शक गैरी पर जाता है और वो उसे बेरहम किलर मान लेती है। पुलिस का मानना था कि यह सारा काम गैरी का है और वो पुलिस को बेवकूफ बनाने के लिए नाटक कर रहा है। देखते ही देखते पुलिस गैरी के घर को चारों तरफ से घेर लेती है, जबकि घर के अंदर गैरी को इसकी कोई खबर नहीं थी। पुलिस उसे सिर्फ फिर और बेरहम किलर मान चुकी थी और गैरी की एक झलक दिखते ही वो गोलियां चलाने लग जाते हैं। गैरी को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि ये उसके साथ क्या हो रहा है। थोड़ी देर गोलियां चलाने के बाद पुलिस अंदर आती है, जिन्हें देखकर गैरी बहुत हैरान था। अब डिटेक्टिव वेल आगे आकर उससे कहता है, हमें पता चल गया है कि वो कटी हुई उंगलियां एक बुढ़िया की थी और वो तुम्हारे पड़ोस में रहती थी।
उसकी बात सुनकर गैरी हैरान था और तभी ऑफिसर टोनी विल के पास आकर उसे फ्रिज देखने के लिए कहता है। टोनी की बात मानकर विल फ्रिज खोलता है और उसमें उसे प्रॉपर्टी डीलर लीटा की लाश दिखाई देती है। लाश के टुकड़े देखकर पुलिस गैरी को गिरफ्तार कर लेती है और उसे जेल में डाल देती है। कुछ दिनों बाद गैरी को कोर्ट में पेश किया जाता है, जहां जज के साथ साथ जूरी ने भी गैरी का फैसला सुनाना था। जल्द ही कोर्ट की सुनवाई शुरू होती है और सरकारी वकील गैरी की मॉम से तीखे सवाल पूछता है। वकील के सवाल सुनकर मॉम को दौरा पड़ जाता है और उसकी मौके पर ही मौत हो जाती है। अपनी मॉम की मौत देखकर गैरी बहुत रोता है और जूरी को उस पर रहम आ जाता है। और तो और हॉस्पिटल ले जाते समय मॉम की लाश गलती से नीचे गिर जाती है, जिसे देखकर पूरे शहर को गैरी पर तरस आने लगता है। आखिर में जूरी गैरी को रिहा करने का फैसला करती है और जज को भी उनका अटपटा फैसला मानना पड़ता है। अगले दिन गैरी जेल से बाहर आ जाता है और बाहर आते ही वो अपना घर छोड़ देता है। गैरी ने फैसला किया था कि अब वो अपने पुराने घर में कभी नहीं जाएगा और वो कहीं दूर जाकर जिंदगी काटेगा। गैरी को सफर करते करते रात हो जाती है और अचानक उसे अपनी गाड़ी में जॉन नजर आता है। उसे देखकर गैरी बहुत डर गया था और जॉन उससे कहता है कि मैं तुम्हारा पीछा कभी नहीं छोड़ूंगा। जॉन की बात सुनकर गैरी और भी डर जाता है और उसकी गाड़ी बेकाबू हो जाती है। बेकाबू गाड़ी कई बार पलटने के बाद भी सीधी होकर रुक तो जाती है, लेकिन तब तक गैरी बेहोश हो चुका था। कुछ देर बाद गैरी को होश आता है और उसे अपने आसपास कुछ कैफे दिखाई देते हैं। इसी जगह के पास वाले कैफे में विल और टोनी भी बैठे थे और वो कैफे वालों से मोहिनी चाय के लिए लड़ रहे थे। उधर गैरी अपनी गाड़ी को गैस स्टेशन पर ले आया था। गाड़ी पलटने के कारण गाड़ी का पूरा फ्यूल निकल गया था, जिस कारण अब वो गाड़ी में फिर से फ्यूल भरने लगा था। फ्यूल भरते भरते उसका ध्यान गाड़ी में रखे सामान पर पड़ता है, जिसके बाद वो डिग्गी खोलकर उसे देखने लगता है। ये सारा सामान जॉन का था और गाड़ी पलटने के बाद वो गायब हो गया था। उसका सामान देखते देखते गैरी को पता चलता है कि जॉन एक डॉक्टर है और वो उस पर कोई प्रयोग कर रहा है। जॉन की सच्चाई जानकर गैरी बहुत हैरान था और तभी गाड़ी में छुपा हुआ जॉन उसके सामने आता है। गाड़ी से बाहर निकलकर वो गाड़ी में फायर स्टिक फेंकता है ताकि कोई भी उसके बारे में जान ना सके। फायर स्टिक के कारण काफी धुआं हो गया था और धुएं का फायदा उठाकर जॉन वहाँ से भाग जाता है। मगर उसकी सच्चाई जानकर गैरी ने आज उससे डरना छोड़ दिया था। उसने जॉन को सामने वाली माइंस में जाते देख लिया था, जिसके बाद वो भी उसी तरफ जाता है। उधर विल और टोनी अभी भी मोहिनी चाय के लिए लड़ रहे थे और तभी उनके पास खड़ी गैरी की गाड़ी में धमाका होता है। वो दोनों पहले गाड़ी को देखते हैं और फिर जैसे ही उन्हें माइंड से आवाजें सुनाई देती हैं तो वो भी उसी तरफ जाने का फैसला करते हैं। माइंड्स में जॉन और गैरी एक दूसरे से लड़ रहे थे और लड़ाई में गैरी जॉन को बेहोश कर देता है। उसके बेहोश होते ही वहाँ पर विल भी पहुँच जाता है। विल तो पहले से ही गैरी को किलर समझ रहा था और वो उससे कहता है, इसने जरूर तुमसे भीख मांगी होगी और तुमने इसका कत्ल कर दिया। इतना कहकर वो उसे गिरफ्तार करने लगता है, लेकिन तभी जॉन उठकर पीछे से उस पर वार कर देता है।
बेरहम जॉन ने उसकी छाती में पूरी की पूरी चेयर घुसा दी थी। खुद को बचाने के लिए विल कई गोलियां भी चलाता है, लेकिन कोई फायदा नहीं होता। गैरी को माइंड्स में एक कैमरा मिल जाता है और वो जल्दी जल्दी जॉन की एक तस्वीर ले लेता है। विल की मौत के बाद जॉन और गैरी फिर से एक दूसरे के सामने थे। दोनों एक बार फिर से लड़ने के लिए तैयार थे, लेकिन उसी पल वहाँ टोनी आ जाता है। विल की लाश देखकर वो दोनों से पूछता है कि इसे किसने मारा। दोनों ही एक दूसरे की ओर इशारा करते हैं, जिसके बाद गैरी टोनी की तरफ तस्वीर फेंकता है। तस्वीर देखकर टोनी समझ गया था कि विल का कातिल कौन है। अपने धागे खुलते देखकर जॉन टोनी को मारने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन टोनी उस पर कई गोलियां चलाता है, जिनसे जॉन की मौत हो जाती है। दरअसल जॉन एक सिरफिरा डॉक्टर था जो जानबूझकर भिखारी बना हुआ था। वो इंसानों पर एक प्रयोग करना चाहता था। वो ये देखना चाहता था कि एक इंसान को पागल करने के लिए कितना डराना चाहिए। उसने अपने प्रयोग के लिए गैरी को चुना था, जिसके बाद वो उसे डराने लग गया था। उसे ज्यादा से ज्यादा डराने के लिए ही उसने उसके घर में कटी हुई उंगलियां और लीटा के टुकड़े रखे थे। कहानी की आखिर में गैरी अपने लिए नया घर खरीद लेता है। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।